हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून दोस्तों। SSC GD exam 2023-24 के हम अपने नेक्स्ट सीरीज यानी कि सीरीज नंबर 4 को लेकर आप लोगों के सामने आ गए हैं। जैसा कि दोस्तों हमने कहा है कि SSC GD exam 2023-24 के पाठ्यक्रम जिसमें GK GS आपका जनरल साइंस भी शामिल होगा, करंट अफेयर्स व हिंदी के पूरे पाठ्यक्रम को हम लोग 25 वीडियो के जरिए पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे। इसी क्रम में दोस्तों ये सेट नंबर 4 है हमारा, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्नों को शामिल करने का प्रयास किया गया है, साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट को भी पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि SSC GD exam 2023-24 में आप लोग अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि IMF international monetary fund का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ध्यान देंगे दोस्तों, महत्वपूर्ण ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन हो गया, संघ एवं राज्य क्षेत्र हो गया, नागरिकता हो गया, मूल अधिकार, मौलिक कर्तव्य, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, महान्यायाधीश एवं महाधिवक्ता, लोक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हो गया आपका। महत्वपूर्ण दिवस से क्वेश्चन हो गया, जनगणना 2011 हो गया, शास्त्रीय नृत्य एवं लोक नृत्य हो गया, भारत के प्रमुख उत्सव मेले त्यौहार हो गए, वादक एवं उनके वाद्य यंत्र हो गए, महत्वपूर्ण समाज सुधारक से क्वेश्चन हो गया, जनगणना 2011 हो गया, खेल जगत के मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन हो गए। ये सारे दोस्तों ऐसे फेवरेट टॉपिक आप लोगों के रहेंगे। जैन धर्म व बौद्ध धर्म भी आप लोग शामिल कर लीजिए, जहां से आपके हर शिफ्ट में अधिकांश क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो इस पर भी दोस्तों पूरी तरह से फोकस करने का प्रयास करें और जितने एक्स्ट्रा फैक्ट यानी कि दोस्तों उनके जितने क्वेश्चन आप लोग सॉल्व कर सकते हैं यानी प्रिपरेशन कर सकते हैं, पूरी तरह से कवर करने का प्रयास करें। तो क्वेश्चन है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि IMF international monetary fund का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा वाशिंगटन DC में। अब चलिए दोस्तों, जो महत्वपूर्ण ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको हम एक साथ कवर कर लेते हैं। ध्यान से दोस्तों, एक तरफ दोस्तों विश्व के प्रमुख संगठन है, दूसरी तरफ इनका मुख्यालय कहाँ पर है और स्थापना वर्ष, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। ध्यान देंगे। सबसे पहले है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति, इसका मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में है और इसकी स्थापना हुई थी 1894 में। एक साथ ले आए हैं दोस्तों ताकि कंफ्यूजन न हो और आप कॉन्सेंट्रेट होकर कंटिन्यू इनका दोस्तों प्रिपरेशन कर सके। अगला है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल, आप लोग जानते हैं इसका मुख्यालय ICC आप लोग जानते हैं दोस्तों, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? दुबई UAE में है और इसकी स्थापना हुई थी 1909 में। SSC में दोस्तों आप लोग जानते हैं खेल जगत से जितने भी क्वेश्चन अभी दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में ही देख लीजिए, मॉडरेट लेवल के यानी कि करंट रिलेटेड किया जाता है लेकिन पीछे से पूछा जाता है। तो इस तरह से दोस्तों जितने क्वेश्चन हैं आप लोग पूरी तरह से इनके ट्रेंड को समझ के दोस्तों आप लोग सॉल्व करने का प्रयास करें। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन एक साथ देख लीजिएगा, विश्व व्यापार संगठन हो गया, विश्व स्वास्थ्य संगठन हो गया, विश्व मौसम विज्ञान संगठन हो गया, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ILO, विश्व व्यापार संगठन WTO, WHO, ये सारे दोस्तों जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। चारों ध्यान देंगे एक साथ। और इनकी स्थापना हुई थी तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की 1919 में, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी 1995 में, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई थी 1948 में और विश्व मौसम विज्ञान संगठन की स्थापना हुई थी 1950 में। एक साथ लें दोस्तों, ये चारों स्विट्जरलैंड में है। एक साथ आप लोग किसी भी ट्रिक से याद कर लीजिएगा, क्वेश्चन पूछा जाता है। आगे चलेंगे, इसके अलावा दोस्तों विश्व बैंक, आप लोग जानते हैं वर्ल्ड बैंक, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी में है, जो कि यूएसए की राजधानी है और इसकी स्थापना हुई थी 1944 में। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ, आप लोग नाम सुने होंगे, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में है, इसकी स्थापना हुई थी 1946 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाटो, आप लोग जानते हैं NATO, NATO, North Atlantic Treaty Organization, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन इसका पूरा नाम है। इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स में है, जो कि बेल्जियम की राजधानी है और इसकी स्थापना हुई थी 1949 में। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी कि international court of justice ICJ, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? The Hague में है, जो कि नीदरलैंड्स की राजधानी है और इसकी स्थापना हुई थी 1945 में। इसके अलावा खाद्य एवं कृषि संगठन, ये भी बार बार पूछा था, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसकी राजधानी, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? रोम में है और इसकी स्थापना भी हुई थी दोस्तों 1945 में। स्थापना को भी आप लोग दोस्तों ध्यान देंगे, क्वेश्चन पूछा जाता है, डायरेक्टली भी पूछा जाता है। यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी, तो ध्यान रखेंगे आप लोग। अगला देखेंगे हम लोग दोस्तों, अगला हमारा यूनेस्को ही है, यानी कि UNESCO, United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन, जिसका मुख्यालय फ्रांस की राजधानी पेरिस में है और इसकी स्थापना हुई थी 1945 में। लास्ट नेक्स्ट है दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ, आप लोग जानते हैं UNO, United Nations organisation, इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है और इसकी स्थापना 1945 में हुई थी। डेट 24 अक्टूबर आप लोग जानते होंगे, हाईलाइटेड क्वेश्चन है। और अरब लीग का मुख्यालय काहिरा मिस्र में है और इसकी स्थापना भी 1945 में हुई थी। ये महत्वपूर्ण ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन है दोस्तों, जो हम एक साथ ले आए हैं, आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, रिवीजन जरूर कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग जो कि पॉलिटी से है। क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में क्वेश्चन मिलेंगे ही मिलेंगे। क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान में मूल अधिकार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो कहाँ से लिया गया है मूल अधिकार? यूएसए से लिया गया है। कहाँ से? यूएसए से। अब सबसे पहले थोड़ा सा मूल अधिकार के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम लोग जानते हैं कि प्रारंभ में भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का वर्णन अनुच्छेद 12 से लेकर अनुच्छेद 35 तक है, जो कि संविधान का भाग 3 है। यूएसए के संविधान से लिया गया है। ये हमारा क्वेश्चन था। अब चलिए थोड़ा और आगे चलते हैं। प्रारंभ में 7 मूल अधिकार थे, लेकिन 44वें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटाकर यानी कि हटा दिया गया और एक विधिक अधिकार या एक कानूनी अधिकार के रूप में आर्टिकल 300 का में जोड़ दिया गया। ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। वर्तमान में संपत्ति का अधिकार कैसा अधिकार है? तो एक कानूनी अधिकार है, एक विधिक अधिकार है। तब से यानी कि वर्तमान में टोटल मूल अधिकारों की संख्या 6 है। कितना है? 6 है, ध्यान रखेंगे। अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं, 12 से 35 में है तो 12 में राज्य की परिभाषा दी गई है और 13 में इनके कुछ आर्टिकल्स को नेशनल इमरजेंसीज के समय हटाया जा सकता है। इन सभी चीज़ों को का वर्णन है, ये चीज़ें दी गई हैं। अब 14 से हमारा अधिकार शुरू होता है, ध्यान देंगे आप लोग। और सारे आर्टिकल से आपके एग्जाम में भर भर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ध्यान रखिएगा, आप लोगों का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहेगा। 14 किससे है दोस्तों? समता का अधिकार से संबंधित है। 15 धर्म, मूल, वंश, जात, लिंग, जन्मस्थान के आधार पर भेदभाव से मुक्ति, लोक नियोजन के विषयों में अवसर की समानता या फिर कह सकते हैं सरकारी पद प्राप्ति के समान अवसर, ये आर्टिकल 16 में है। 17 में अस्पृश्यता का अंत है, 18 में उपाधियों का अंत है। ये सारा पूछा जाएगा, ध्यान देंगे।
तो 14 से 18 समानता का अधिकार है, 19 से 22 स्वतंत्रता का अधिकार है, 23 और 24 में शोषण के विरुद्ध अधिकार है, 25 से 28 में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, 29 और 30 में संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार है जो कि अल्पसंख्यकों से जुड़ा हुआ है, आप लोग जानते हैं। 31 खाली है, क्यों खाली है? क्योंकि प्रारंभ में संपत्ति का अधिकार इसी में था जिसे यहाँ से हटा दिया गया। और 32 में दोस्तों क्या है हमारा छठा मूल अधिकार जिसका नाम है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो ध्यान रखेंगे, आगे हम लोग एक एक आर्टिकल पर इनको पूरी तरह से कवर करने का प्रयास करेंगे। अब चलते हैं दोस्तों इस क्वेश्चन के एक्स्ट्रा फैक्ट पे ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन था भारतीय संविधान में मूल अधिकार किस देश के संविधान से लिया गया है, तो यूएसए से लिया गया है। अब महत्वपूर्ण स्रोत से जितने क्वेश्चन बनते हैं एक साथ लाए हैं दोस्तों, आप लोग ध्यान दीजिएगा। चलते हैं हम लोग भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत। सबसे पहले देखेंगे ब्रिटेन के संविधान से क्या क्या लिया गया है, तो संसदीय शासन प्रणाली, विधि का शासन, ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और एक एकल नागरिकता, ये बार बार दोस्तों वनडे एग्जाम से पूछे जाते हैं, तो ध्यान देंगे। संसदीय शासन प्रणाली, विधि का शासन, उसके बाद है मंत्रिमंडलीय प्रणाली, एकल नागरिकता, विधायी प्रक्रिया और संसदीय विशेषाधिकार, ये इतनी चीजें दोस्तों ब्रिटेन के संविधान से लिए गए हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अमेरिका के संविधान से तो उद्देशिका का विचार, न्यायिक पुनर्विलोकन आप लोग जानते हैं, इसी के कारण दोस्तों न्यायपालिका काफी सशक्त मानी जाती है, यहाँ की भी और यूएसए की भी। न्यायपालिका की स्वतंत्रता, मूल अधिकार हम लोग चर्चा कर चुके हैं। उपराष्ट्रपति का पद, राष्ट्रपति पर महाभियोग और उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाए जाने के उपबंध, ये सारी चीजें दोस्तों अमेरिका के संविधान से ली गई हैं, एक साथ लाए हैं, रिवीजन जरूर कीजिएगा। अगला है आयरलैंड के संविधान से, तो नीति निर्देशक तत्व मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल 36 से 51 में है, संविधान का भाग 4 हम लोग जानते हैं। ये कहाँ से लिया गया? पूर्व सोवियत संघ या फिर सॉरी दोस्तों आयरलैंड के संविधान से। और राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति, राज्यसभा में कुछ सदस्यों का नामांकन, ये तीनों दोस्तों आयरलैंड के संविधान से ली गई, जिसमें नीति निर्देशक तत्व आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखेंगे कनाडा के संविधान से क्या लिया गया है, तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, कनाडा के संविधान से देखेंगे तो संघीय व्यवस्था है, राष्ट्रपति द्वारा राज्यपालों की नियुक्ति है, उच्चतम न्यायालय का परामर्शी न्याय निर्णय है, अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना आदि, ये सारी चीजें दोस्तों कनाडा के संविधान से ली गई। जो अवशिष्ट शक्तियां हैं जो संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूचियों में नहीं आती, उन्हें अवशिष्ट सूची के अंतर्गत माना जाता है और इन पर पूरा अधिकार केंद्र का होता है। ये कहाँ से लिया गया है? कनाडा के संविधान से लिया गया। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, उद्देशिका की भाषा, व्यापार, वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता तथा समवर्ती सूची, ये मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। समवर्ती सूची बार बार पूछा था, कहाँ से लिया गया? तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, ध्यान रखेंगे। जापान के संविधान से तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ये ध्यान रखेंगे, एक ही चीज है यहाँ पे। दक्षिण अफ्रीका आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, संविधान संशोधन की व्यवस्था जो कि आर्टिकल 368 यानी 368 में संविधान संशोधन प्रक्रिया, ये दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है तथा राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन। एक बार रिवीजन जरूर कीजिएगा दोस्तों।
आगे चलते हैं हम लोग लास्ट देखेंगे पूर्व सोवियत संघ यानी रूस के संविधान से क्या लेगा, तो मूल कर्तव्य हम लोग जानते हैं। 42वें संविधान संशोधन 1976 सरदार स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुतियों के आधार पर संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था। उस समय 10 थे, लेकिन 86वें संविधान संशोधन 2002 हम बोल चुके हैं जितना चीज वहीं से क्वेश्चन बन रहे हैं, लेकिन 86वें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा एक मूल कर्तव्य बढ़ा दिया गया, तब से टोटल मूल कर्तव्यों की संख्या 11 है। मूल कर्तव्य कहाँ से लिया गया? पूर्व सोवियत संघ यानी रूस से लिया गया। ध्यान रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तथा प्रस्तावना में जो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक शब्द जोड़े गए हैं ये भी दोस्तों पूर्व सोवियत संघ यानी कि रूस से लिए गए हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोगों को पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। अगर यहाँ से कितने भी क्वेश्चन आते हैं आप लोग दोस्तों मिस नहीं होंगे। अब थोड़ा सा पीडीएफ के बारे में बात करेंगे, पुनः हम लोग क्वेश्चन की ओर चलेंगे। सबसे पहले पीडीएफ हमारा 3 पीडीएफ यहाँ पे लगा हुआ दोस्तों। सबसे पहला SSC GD जिसका हम लोग स्टडी कर रहे हैं 2023-24, 20 फरवरी से हम लोग जानते हैं कि इसका एग्जाम स्टार्ट होगा। इसमें जो आपका सिलेबस है दोस्तों GK GS है, जनरल साइंस भी शामिल है, करंट अफेयर्स है, हिंदी है, मैथ और रीजनिंग है। इसमें दोस्तों जो हमारे द्वारा पूरी तरह से कवर करवाया जाएगा टोटल 25 वीडियोस के जरिए, उसमें आपका GK GS general science शामिल रहेगा, करंट अफेयर्स और हिंदी के पूरे पाठ्यक्रम को कवर करवाया जाएगा। मैथ और रीजनिंग का पीडीएफ भी नहीं दिया जा सकता, आप लोग जानते हैं दोस्तों, इनको आप लोग वीडियोस देख के हल करने हो यानी प्रैक्टिस करने होते हैं, जो हमारे दोस्तों स्टडी चैनल पर भी रीजनिंग का पूरी तरह से चल रहा है। तो इसके दोस्तों पूरे पाठ्यक्रम को हम लोग जिसमें GK GS, current affairs व हिंदी, जनरल साइंस भी शामिल रहेगा, टोटल 25 पीडीएफ के जरिए दोस्तों कवर करेंगे। अगर आप इच्छुक हैं तो पेड फीस 50 रुपीज़ रखी गई, नीचे हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप लोग दोस्तों मैसेज कर कर ले सकते हैं। दूसरा हमारा पीडीएफ बिहार एसएससी आप लोग जानते हैं 10+2 2023 लगभग फरवरी में इसका भी एग्जाम होगा। इसमें जो आपका दोस्तों सिलेबस यानी कि पाठ्यक्रम रखा गया है सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, करंट अफेयर्स, जीके, इसके अलावा दोस्तों रीजनिंग और मैथ। रीजनिंग मैथ आप लोगों को वीडियोस देख के ही सॉल्व करने होंगे। सामान्य विज्ञान के क्वेश्चंस बिहार एसएससी में ज़्यादा पूछे जाएंगे, इसलिए कवर यहाँ पे कंबाइन नहीं किया जा सकता, आप लोग समझने का प्रयास कीजिए। SSC GD में हिंदी है, बिहार एसएससी में हिंदी नहीं है। दूसरा बात, बिहार एसएससी में बिहार जीके से भी क्वेश्चन स्पेशल पूछा ही जाएगा, जो कि SSC GD में ऐसा नहीं होगा, वहाँ पे नेशनल लेवल पे पूछा जाएगा। तीसरी बात हो गया दोस्तों, सामान्य विज्ञान से अधिकांश क्वेश्चन यानी ज़्यादा क्वेश्चन बिहार एसएससी में पूछे जाएंगे और SSC GD में उतने क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, इसलिए हम लोग कंबाइन नहीं कर सकते और एक भी क्वेश्चन का रिस्क नहीं ले सकते। तो बिहार एसएससी का भी दोस्तों हमारा टोटल 25 पीडीएफ बनेगा, इसमें पूरी तरह से सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान और करंट अफेयर्स को कवर किया जाएगा। अगर आप इच्छुक हैं तो पेड फीस इसकी भी 50 रुपीज़ रखी गई है, नीचे हमारा व्हाट्सअप नंबर है। और लास्ट पीडीएफ दोस्तों यूपीपीएससी RORO 2023 आप लोग जानते हैं, लगभग फरवरी स्टार्ट में इसका भी एग्जाम होगा पीटी का, जिसमें आपके 2 पेपर होंगे। 140 क्वेश्चन आपका सामान्य अध्ययन जीएस आएगा, सारी चीज़ें पूछी जाती हैं, आप लोग जानते हैं जीएस में। और सामान्य हिंदी के 6 चैप्टर हैं जो कि 60 क्वेश्चन, ये दोनों पेपर करवाए जाएंगे। इनके पूरे पीडीएफ को टोटल 40 सेट के जरिए दोस्तों कंप्लीट करवाया जाएगा, यानी 40 वीडियोस दिए जाएंगे, 40 आपका PDF दिया जाएगा। अगर दोस्तों इच्छुक है तो 100 रुपीज़ इसकी पेड फीस रखी गई, आप लोग व्हाट्सएप पर मैसेज करके दोस्तों ले सकते हैं। एग्जाम स्टार्ट होने के 15 दिन के पहले आपका आखिरी PDF आपको दे दिया जाएगा, ये भी आप लोग ध्यान रखिए। यहाँ पे दोस्तों 100 रुपीज़ इसलिए रखी गई, आप लोग जानते हैं 4600 से 4800 ग्रेड पे की वैकेंसी अच्छी खासी वैकेंसी है, काफ़ी रेयर टाइप के मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस इसमें पूछे जाते हैं, मटेरियल कलेक्शन में काफ़ी मेहनत होगी इसमें, तो इसलिए दोस्तों इसकी कीमत 100 रुपीज़ रखी गई है। आगे चलते हैं दोस्तों हम लोग क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो गुरुमुखी होती है, ध्यान देंगे। अब चलिए कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को यहाँ से कवर करते हैं जो कि पूछे जाते हैं। एक तरफ सिख गुरु हैं, दूसरी तरफ उनके कार्य हैं। गुरु नानक का कार्य क्या है दोस्तों? सिख धर्म की स्थापना इन्होंने ही की थी, ध्यान रखेंगे। गुरु अंगद ने क्या किया था? तो गुरुमुखी लिपि की शुरुआत की थी। ये क्वेश्चन उसी लेवल से डालेंगे दोस्तों, उसी टॉपिक से, और उसके इर्द गिर्द जो क्वेश्चन बनते हैं हम लोग एक साथ कवर कर लेंगे। गुरु रामदास का देखेंगे दोस्तों तो इन्होंने क्या किया था? अमृतसर नगर की स्थापना की थी। गुरु अर्जुन देव ने आदि ग्रंथ का संकलन किया था। गुरु अर्जुन देव का एक कार्य और स्वर्ण मंदिर का निर्माण, और गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान दीजिएगा। खालसा पंथ आपका बार बार पूछा जाता है वनडे एग्जाम में, सिख धर्म की स्थापना पूछी जाती है, स्वर्ण मंदिर का निर्माण, गुरुमुखी लिपि की शुरुआत, ये सारी चीजें पूछी जाती हैं। तो आप लोग दोस्तों पूरी तरह से प्रिपरेशन यहाँ पे दोस्तों बनाए रखेंगे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट रखा गया पॉलिटी से, संविधान संशोधन प्रक्रिया का वर्णन भारतीय संविधान के किस भाग में? तो भाग 20 में है। कहाँ से लिया गया हम लोग चर्चा कर चुके हैं, साउथ अफ्रीका यानी दक्षिण अफ्रीका से। आर्टिकल कौन सी बात किए थे? 368 यानी 368। सारी चीजें एक साथ ध्यान दोस्तों जोड़ के आप लोग चलिए। अब चलिए जो महत्वपूर्ण संविधान संशोधन से संबंधित दोस्तों भाग हैं उनको हम लोग क्लियर कर लेते हैं, यानी कि जो भाग से दोस्तों पूछे जाते हैं कौन सा चीज किस भाग में आता है, अब एक साथ क्लियर करेंगे, ध्यान दीजिएगा आप लोग जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले दोस्तों संघ और उसका राज्य क्षेत्र, ये भाग 1 में आता है। संघ और उसका राज्य क्षेत्र भाग 1 में आता है। आर्टिकल को जोड़ के चले तो ये आर्टिकल 1 से 4 में आता है। भाग 2 में नागरिकता आती है जो कि आर्टिकल 5 से 11 है। एक साथ जोड़ के चल रहे हैं, 1 से 4 भाग 1 संघ एवं राज्य क्षेत्र, नागरिकता हो गया 5 से 11 जो कि भाग 2 है। मौलिक अधिकार 12 से 35 हम लोग चर्चा कर चुके हैं, भाग 3 है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व तो हम लोग बात कर चुके हैं, भाग 4 है और आर्टिकल 36 से 51 है। मूल कर्तव्य भाग 4 का का है और दोस्तों भाग 4 का का है, और आर्टिकल की बात की जाए तो 51A है, और टोटल कितने मूल कर्तव्य हैं? 11 है, हम लोग बात कर चुके हैं। पंचायत की बात की जाए किस भाग में आता है तो भाग 9 में आता है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नगर पालिका की बात की जाए तो ये दोस्तों किस में आता है? भाग 9 के का में आता है। किसमें? भाग 9 के का में आता है, यानी भाग 9 में क्या आता है? पंचायत आता है। और जो नगर पालिका यानी ग्राम पंचायत, नगर पंचायत, ऐसे जोड़ के आप लोग चलिए तो भाग 9 के का में क्या आता है? नगर पालिकाएं आती है। भाग 9 का खा भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सहकारी समितियों से संबंधित है। भाग 10 की बात करें तो अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्र का वर्णन है भाग 10 में। अब ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। भाग 11 क्वेश्चन को पलट दिया जाए, भाग 11 का संबंध किससे है, ऑप्शन दे दिया जाए, या फिर संघ और राज्यों के बीच संबंधों का वर्णन संविधान के किस भाग में है, ऐसे भी क्वेश्चन बन जाते हैं तुरंत। तो भाग 11 में है। उसके बाद भाग 15 में क्या है, तो निर्वाचन संबंधी दोस्तों प्रक्रिया का वर्णन है, किसमें, भाग 15 में। भाग 17 की बात की जाए तो राजभाषा आता है, क्या आता है, राजभाषा आता है। आगे चलेंगे हम लोग, भाग 17 तक हमारा हो चुका है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड है। भाग 18 की बात की जाए तो आपात उपबंध का वर्णन है, किसका, आपात उपबंध का। और भाग 20 की बात की जाए तो संविधान का संशोधन, जो हमारा क्वेश्चन था आर्टिकल 368 कहाँ से लिया गया, दक्षिण अफ्रीका से। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आप लोगों को पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। एक बार रिवीजन जरूर करेंगे, नहीं तो दोस्तों मैं बोलता हूँ ऐसे क्वेश्चंस के लिए रटना कम दोस्तों, पीडीएफ होना चाहिए, अंडरलाइन लगा के एक अच्छी प्रिपरेशन होनी चाहिए, तब दोस्तों बात बनती है। कंपटीशन आप लोग जानते हैं कितने कम सीट पर कितने ज़्यादा लोग फाइट करते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट रखा गया है पॉलिटिक्स से ही। क्वेश्चन है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वार्षिक वित्तीय विवरण का वर्णन है। आप थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिए। संविधान में बजट शब्द का कहीं पर भी कोई वर्णन नहीं है। बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण के नाम से जाना जाता है, जिसका वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 में है। और वित्तीय वर्ष कब से कब तक चलता है, 1 अप्रैल से 31 मार्च, ये भी ध्यान रखेंगे। अब चलिए आर्टिकल को एक साथ कवर कर लेते हैं, क्योंकि आर्टिकल का क्वेश्चन आया, जब भाग का क्वेश्चन आया भाग को कवर किए, आर्टिकल का क्वेश्चन आया तो मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल के क्वेश्चन को कवर कर लेते हैं। अनुच्छेद 1 में क्या है, संघ का नाम और राज्य क्षेत्र, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं। अनुच्छेद 5 में क्या है, संविधान के प्रारंभ के समय नागरिकता। अनुच्छेद 14 में क्या है, विधि के समक्ष समानता का अधिकार, चर्चा कर चुके हैं हम लोग। 14, 15, 16, 17, 18 ये सारे यहीं से मिलाते हैं आप लोग किसी भी क्वेश्चन को। चलिए दोस्तों आपके दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में अभी देख लीजिए हाल ही में जो हुआ है, भर भर के क्वेश्चन पूछे गए हैं। भाग 15 में क्या है, धर्म, मूल वंश, जात, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव से मुक्ति, ये 15 हो गया। 16 क्या है, लोक नियोजन के विषयों में अवसर की समानता या सरकारी पद प्राप्ति के समान अवसर, दोनों चीजें लिख दी गई हैं, आप जैसा भी समझ सकते हैं। 17 में क्या है, अस्पृश्यता का अंत, और 18 में क्या है, उपाधियों का अंत। कोई भी ऐसा इसमें नहीं होगा दोस्तों जो कि आपके एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेकर चाहे तो रख सकते हैं, बाद में मिला भी सकते हैं। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। अनुच्छेद 16 हो गया, 17 हो गया, 18 हो गया, यहाँ तक हम लोग बात कर चुके हैं। अनुच्छेद 21 में किसका वर्णन है, तो प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण से संबंधित है अनुच्छेद 21। अनुच्छेद 21 का मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद 21 के का में है। ऐसे क्वेश्चन को पलट दिया जाए या अनुच्छेद 21 का का संबंध किससे है, दोनों तरफ से क्वेश्चन बनते हैं, कैसे भी पूछे जाते हैं, आप लोग जानते हैं। अनुच्छेद 24 में किसका वर्णन है, कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। अनुच्छेद 29 की बात की जाए तो अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण हम लोग बात कर चुके हैं, 29 और 30 संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार के अंतर्गत आता है 29। नेक्स्ट अनुच्छेद 32 में क्या है, जो हमारा छठा मूल अधिकार है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ये अनुच्छेद 32 में आता है। एक साथ रिवीजन हो रहा है दोस्तों।
आगे चलेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट 40 और 44 ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत आते हैं, जिसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद 36 से 51 में है। 40 में क्या है तो ग्राम पंचायत की स्थापना का प्रावधान है और अनुच्छेद 44 में समान नागरिक संहिता आप लोग जानते हैं UCC uniform civil code से संबंधित है। तो ये थे दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल से क्वेश्चन जिनको यहाँ एक साथ हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। अब अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, जो कि हमारा हिंदी से रखा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है, जो इतिहास के पहले का है वाक्यांश का एक शब्द होगा तो प्रागैतिहासिक होगा। जो इतिहास के पहले का है वाक्यांश का एक शब्द होगा प्रागैतिहासिक। अब चलिए एक साथ कवर कर लेते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द को हम लोग जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं। देखिएगा दोस्तों ध्यान से, जो किसी के बदले में बोलता या कुछ करता है उसे क्या कहते हैं? प्रतिनिधि। नेक्स्ट, जो बिना किसी विरोध के चुना गया हो वाक्यांश का एक शब्द कहा जाए तो निर्विरोध होगा। रंगमंच पर पर्दे के पीछे का स्थान वाक्यांश का एक शब्द होगा नेपथ्य होगा। नेक्स्ट, जो अपने उद्देश्य सिद्ध करने पर संतुष्ट हो वाक्यांश का एक शब्द कृतार्थ होगा। पंजाबी भाषा की लिपि वाक्यांश का एक शब्द गुरुमुखी होगा। आगे चलेंगे हम लोग। अगला है दोस्तों, कुछ समय के लिए नियुक्त अधिकारी वाक्यांश का एक शब्द कार्यवाहक होगा। नेक्स्ट, गुरु के निकट रहने वाला विद्यार्थी वाक्यांश का एक शब्द बात करें तो अंतेवासी होगा। जिसका चित्त एक विषय में लगा हो वाक्यांश का एक शब्द एकाग्र चित्त होगा। नेक्स्ट, जिस पर दूसरे का अधिकार न हो वाक्यांश का एक शब्द क्या होगा? एकाधिकार होगा। मरते दम तक वाक्यांश का एक शब्द क्या होगा? आमरण होगा। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्या है दोस्तों, जिसके समान दूसरा नहीं है वाक्यांश का एक शब्द अद्वितीय होगा। जिसके पास कुछ भी ना हो वाक्यांश का एक शब्द अकिंचन होगा। दोपहर के बाद का समय वाक्यांश का एक शब्द अपराह्न होगा। परंपरा से चली आई हुई बात या कथा वाक्यांश का शब्द अनुश्रुति होगा। हम लोग जानते हैं अनुश्रुति। अभी बात करते हैं दोस्तों हम लोग बात कि इंग्लैंड का संविधान जो है अनुश्रुतियों पर आधारित है, यानी धीरे धीरे जो चीज़ें चली आई रीति रिवाज पे उस पर दोस्तों बना लिया गया। और जिसके बारे में कोई निश्चय ना हो वाक्यांश का शब्द तो अनिश्चित होगा। क्या होगा? अनिश्चित होगा। अब चलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बुक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे एक साथ लगा दिए दोस्तों, ध्यान दीजिएगा आप लोग। क्वेश्चन क्या रखा गया है, मालगुडी डेज पुस्तक के लेखक कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है R.K. Narayan, आपका करेक्ट आंसर होगा। आप ध्यान दीजिएगा, एक तरफ प्रसिद्ध पुस्तकें हैं, दूसरी तरफ उनके लेखक से संबंधित दोस्तों यानी लेखक के नाम दिए गए हैं। पंचतंत्र के लेखक कौन है? विष्णु शर्मा है। नेचुरल हिस्ट्री के लेखक प्लिनी है। बुद्ध चरितम के लेखक अश्वघोष हैं। कादम्बरी के लेखक बाणभट्ट हैं। शाहनामा के लेखक फिरदौसी हैं। ध्यान दीजिएगा, एक साथ लेकर आए दोस्तों, रिवीजन जरूर कीजिएगा। अगला दोस्तों, हुमायूं नामा के लेखक गुलबदन बेगम है। गीतांजलि के लेखक रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। पोस्ट ऑफिस के लेखक रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। दोनों ध्यान दीजिएगा, गीतांजलि और पोस्ट ऑफिस दोनों के लेखक रविंद्रनाथ टैगोर हैं। अर्थशास्त्र के लेखक आप लोग जानते हैं विश्व प्रसिद्ध चाणक्य कौटिल्य, इनका एक और नाम है विष्णुगुप्त। गीत गोविंद के लेखक जयदेव हैं। अकबरनामा के लेखक अबुल फजल हैं। आगे चलते हैं हम लोग, अकबरनामा के लेखक कौन है? अबुल फजल हैं। अगला है दोस्तों, गाइड के लेखक कौन है? R.K. Narayan है। कुली के लेखक मुल्क राज आनंद है। अब थोड़ा सा ध्यान दीजिए, हमारा क्वेश्चन भी आंसर आया होता क्या? R.K. Narayan. कौन सी पुस्तक रखी गई थी क्वेश्चन में? मालगुडी डेज। ध्यान रखें, कंफ्यूज नहीं होना। और गाइड के भी लेखक यही हैं, कौन? R.K. Narayan. कुली के लेखक मुल्कराज आनंद, माई डेज के लेखक R.K. Narayan, ये भी ध्यान देंगे। मृच्छकटिकम के लेखक शूद्रक, कामसूत्र के लेखक वात्स्यायन और मेघदूत के लेखक कालिदास। मोस्ट इंपॉर्टेंट रखेंगे दोस्तों। अभी बहुत सारे मॉडल दोस्तों जो कि मिडुअल हिस्ट्री से, करंट हिस्ट्री से, आपके खेल जगत के क्वेश्चन से ज़्यादा पुस्तकों से पूछे जाते हैं, सबको हम लोग कलेक्ट करेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। दोस्तों अगला सेट हमारा बिहार SSC 10+2 का लगा हुआ है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.